नमस्ते मित्रो, वेलकम बेक टू माई चैनल और आज मैं आपको करवाने वाली हूँ अपनी छोटी सी बालकनी का कार्डन टू मैंने कैसे बनाया है, क्या क्या लगाया है, आप ही विंटर की सीजन कमप्लिट होने वाली है तो उससे पहले एक नजारा देख लेते हैं मेरी बालकनी का, तो मगर इससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लीज रिक्वेस्ट करती हूँ आप सब्सक्राइब कर लीजिए तो चलिए चलते हैं, अपने गुड हल से स्टार्ट करते हैं, हिपिसकस प्लांट से, जो कि मैंने दो दिन पहले ही इसको प्रूनिंग की है, और वर्टिलाइजर भी दिया है, पूरा वीडियो देखने के लिए मेरी चैनल पे मैंने डाला है, तो वहाँ से आप देख सकते ह तो ये है मेरा हॉली हॉक्स का प्लांट, जो कि अभी जाने वाला है, क्योंकि गर्मी के सीजन में ये नहीं चलता, तो उसकी बाजू में मैंने लगाया है, ये मनी प्लांट देखो कितना बड़ा हो गया है, क्योंकि मैंने इसको एक बड़े से टब में लगाया है, तो जो में टॉरेनिया है और फिर एकजोरा का प्लांट था तो यह टर्टल वाइल मैंने हेंगिंग बास्केट में लगाई है और उसके पीछे यह पोर्ट में मैंने लगाया है मनी प्लांट जो कि पूरा फैल गया है पोर्ट ही नहीं दीख रहा और उसमें तीन प्लांट लगे ह और मीठे नीम यानि की कड़ी पत्ता का प्लांट भी उसमें ही लगा है और यह है तुलसी जी का प्लांट जो मेरे छोटे से पोट में लगाया है यह है जेरनियम का प्लांट जो की बहुत ही अच्छे से ग्रो कर रहा है कोई भी पत्ती पीली नहीं है कोई भी पत्ता सुखा और हर डाली पे lige जाये हुए है अब देख सकते हो तो मैं अभी इसके उपर भी वीडियो बनाने वाली हुँ तो आप कमेंट कीजिएगा कि आपको इसके उपर वीडियो देखना है कि नहीं देखना है अगर देखना है Cemal इसके और इसका प्रफेक्ट information चाहिए आपको यह है मेरे कलांचु का प्लांट और उसके पास में रैनो का प्लांट है और उसके पास में मनी प्लांट की कटिंग मैंने और भी लगाई है और यह है जेरेनियम की कटिंग और उसके पास में मैंने देशी रोस की भी कटिंग लगाई है और इस पोड में लगे है पेंटाज और पिटुनिया और फिर यह है मेरे गुलदाओदी के प्लांट जो कि छोटा है मैं उसमें दूसरी बार फ्लावरिंग हो रही है यह मैंने सभी मेरे रेलिंग पे यह मैंने बास्केट्स लगाये है यह plant सभी उसमें ही लगाए है क्योंकि हमें जब सोक होता है gardening का कम और जगह कम होती है तो हमें कुछ नकुछ जुगार करना ही पड़ता है तो देखिए यह सभी plant मेंने इसमें लगाए है और यह है आइस plant जिसमें अभी तक flowering हुई नहीं है और यह baby sun rose का plant है जो की hanging basket में लगा हुआ है तो इस सरफ देखिए यह मैंने गुलाब लगाया है इसमें English गुलाब जो आता है hybrid वह वाला और इसमें भी hybrid हिबिसकस लगा है और यह सब मैंने cutting से लगाये हुए है यह मैंने seed से grow किये हुए जर्बे राज है जो अच्छे से grow करें एक भी नहीं सुखा और किसी को भी problem नहीं हुआ सब भी अच्छे से grow कर रहे है तो यह मैंने सब अभी तो छोटे port में लगाये है फिर grow हने के बाद मैं इसे बड़े port में transfer कर दूँगी यह मेरी कृष्ण कमल की बेल है जो की winter में अभी dormancy में थी अभी अच्छे से यह grow कर रही है और यह मेरा छोटा सा water garden है जिसमें मैंने water lilies लगाई हुई है तो वीडियो को अगर अच्छा लगा है तो प्लीज सब्सक्राइब करना मत पूलेगा नोटिफिकेशन बेल पी ओन कर लिजेगा बाई टेक केर